गुरु नानक जयंती पर विशेष। के गुरु नानक जयंती को सिख समुदाय के प्रथम गुरु गुरु नानक देव जी के जन्म उत्सव के रूप में मनाया जाता है। सिख समुदाय के लोग गुरुदेव के जन्म उत्सव को प्रकाश पर्व के रूप में मनाते हैं और इसको गुरु पर्व भी कहा जाता है। इस दिन दीपावली की तरह रोशनी की जाती है, गुरुद्वारों को सजाया जाता है और गुरुवाणी का पाठ भी किया जाता है। यह सिख समुदाय का प्रमुख त्योहार है और पूरे भारतवर्ष में हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। गुरु नानक जयंती कब है? गुरु नानक देव जी का जन्म रावी नदी के किनारे तलवंडी नाम के एक गांव में कार्तिक पूर्णिमा के दिन एक क्षत्रिय कुल में सन एक हजार चार सौ उनहत्तर में हुआ था। यह स्थान आज पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में ननकाना साहिब के नाम से जाना जाता है। इस वर्ष 2022 में गुरु नानक जयंती 8 नवंबर दिन मंगलवार को मनाई जाएगी। क्यों मनाई जाती है गुरु नानक जयंती? सिख समुदाय के लोग गुरु नानक जी के जन्म उत्सव को पर्व की तरह मनाते हैं और अपने गुरुदेव को याद करते हैं। यही वजह है कि वह गुरुवाणी का पाठ करते हैं और उनके द्वारा दिखाए गए मार्ग का और उनके उपदेशों का पाठ कर उसे दोहराते हैं ताकि वह उनके आदर्शों को अपने जीवन में अपना सकें। इस दिन प्रमुख स्थानों पर लंगरों का आयोजन किया जाता है। गुरुद्वारों में शब्द कीर्तन और अन्य धार्मिक आयोजन किए जाते हैं। सिख धर्म के लोग भारी संख्या में इन आयोजनों में सम्मिलित होते हैं और सच्चे मन और भाव से गुरु नानक जी की ध्यान कर उनका आशीर्वाद पाते हैं। गुरु नानक जी का जीवन एक आदर्श था। उन्होंने भेदभाव को मिटाकर प्रेम का संदेश दिया था और वह गृहस्थ होने के साथ साथ आध्यात्मिक भी थे। उन्होंने बहुत सी रूढ़िवादिता और कुसंस्कारों का बहिष्कार किया तथा एक ओंकार अर्थात सबका पिता वही है, ऐसा संदेश दिया। उन्होंने अपनी कविताओं के माध्यम से भी समाज को जागरूक किया। गुरु नानक जी ने भारत, अफगानिस्तान, अरब आदि कई स्थलों पर घूम घूम कर उपदेश दिए और सिख धर्म का प्रचार किया था। इन्होंने मूर्ति पूजा से अलग हटकर भक्ति मार्ग की अलख जगाई थी। आज भी उनके अनुयायी और सिख समाज के लोग इन्हें भगवान का स्वरूप मानते हैं।
इसलिए गुरुदेव के जन्मदिन को विशेष पर्व के रूप में मनाते हैं और उनके दिखाए हुए मार्ग को अपनाकर उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। गुरु नानक जयंती का इतिहास। गुरु नानक जी का मन बचपन से ही अध्यात्म से जुड़ा हुआ था और सांसारिक कार्यों में उनकी रुचि बहुत कम थी। वहीं इनका विवाह 16 वर्ष की उम्र में ही हो गया था और दो पुत्रों के जन्म के बाद उन्होंने अपना घर छोड़ दिया था। इसके बाद वह अपने चार मित्रों के साथ तीर्थ यात्रा पर निकल पड़े। इन्होंने बहुत सी यात्राएं की और इन यात्राओं में लोगों को सच्चाई, प्रेम तथा सद्भावना का उपदेश दिया था। गुरु नानक जी ने मानवता की सेवा के लिए बहुत बड़े बड़े काम किए। बहुत सी धर्मशालाएं बनवाईं तथा करतारपुर नाम की एक नगरी भी बसाई, जो वर्तमान में पाकिस्तान में है। जीवन के अंतिम समय में इन्होंने अपने शिष्य भाई लहना है। जीवन के अंतिम समय में इन्होंने अपने शिष्य भाई लहना सिंह को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया था। लहना सिंह जी ही बाद में सिख धर्म के दूसरे गुरु गुरु अंगद देव जी कहलाए थे। गुरु नानक देव जी सत्तर वर्ष तक जीवित रहे और समाज के उद्धार के लिए कार्य करते रहे। सन एक हजार पाँच सौ उनतालीस में वह इस दुनिया से अलविदा कहकर दिव्य ज्योति में समा गए। उनके जाने के बाद गुरु अंगद देव जी ने उनके चलाए हुए सभी कार्यों को आगे बढ़ाया, सिख धर्म का प्रचार किया और समाज के उत्थान के लिए भी कार्य किए। उन्होंने भाई बालाजी की मदद से गुरु नानक जी के जीवन से जुड़े विषयों को जाना और गुरु नानक देव जी की जीवनी लिखी। इस तरह यह परंपरा आगे बढ़ती रही। गुरु अंगद देव जी ने अपने उत्तराधिकारी के रूप में गुरु अमरदास जी को यह गद्दी सौंपी, जिसे फिर उन्होंने आगे बढ़ाया। इस तरह गुरुजी के अनुयायियों ने गुरु नानक देव जी को सिख धर्म का संस्थापक माना और तभी से उनकी दी हुई शिक्षा का पालन करते हुए इसी मार्ग पर आगे चलते रहे। गुरु नानक देव जी के पांच प्रेरक प्रसंग। गुरु नानक देव जी का जीवन साधारण नहीं था। उन्होंने मानव जाति के कल्याण के लिए और उन्हें उपदेश देने के लिए बहुत से आश्चर्यजनक चमत्कार किए, जिस कारण वह पूजनीय हो गए थे। आइए आज हम ऐसे ही पांच प्रेरणादायक प्रसंगों के विषय में आपको बताते हैं।
एक गुरु नानक देव जी की मक्का मदीना की यात्रा। एक समय गुरु नानक देव जी अपने दोनों अनुयायियों भाई मर्दाना और बाला के साथ मक्का मदीना पहुँचे थे। वह काफी थक चुके थे, इसलिए वहां एक मुसाफिर खाने में जाकर आराम करने लगे। तभी वहां पर काम करने वाला एक सेवक आ पहुंचा। उसने जब गुरु नानक जी के पैरों की दिशा मक्का मदीना की तरफ देखी तो वह क्रोधित हो गया और उसने गुरु नानक देव जी से कहा कि वह अपने पैर दूसरी तरफ कर लें। गुरु नानक देव जी ने सेवक से कहा कि वह खुद ही उनके पैर उस दिशा में घुमा दे जहां खुदा ना हो। यह सुनकर सेवक लज्जित हो गया और उसने गुरु नानक देव जी से क्षमा मांगी। गुरु नानक देव जी ने उसे माफ कर दिया और उससे ईश्वर को याद करने तथा अच्छे कर्म करने का पाठ सिखाया। दो गुरु नानक देव का जनेऊ संस्कार। एक समय गुरु नानक देव जी के पिता ने उनको जनेऊ धारण करवाने के लिए पंडित जी को बुलाया। गुरु नानक देव जी को इस संस्कार में विश्वास नहीं था। उन्होंने जनेऊ धारण करने से इनकार कर दिया। गुरु नानक जी ने कहा कि जनेऊ धारण करने से आध्यात्मिक ज्ञान की वृद्धि होती है, लेकिन यह सूती धागे का जनेऊ तो मैला हो सकता है, टूट सकता है और मृत्यु के समय तो यह इस शरीर के साथ अग्नि में जल जाएगा। जनेऊ तो ऐसा होना चाहिए जो ना जल सके, ना मैला हो सके और ना टूट सके। जनेऊ तो ऐसा हो जो हमारी आत्मा को बांध सके। तीन गुरु नानक देव जी और अज्ञानी फकीर। एक समय की बात है, गुरु नानक देव जी एक नगर में गए। वहां एक कंधारी नामक फकीर था जो बहते हुए पानी के प्राकृतिक झरने से सबको पानी पिलाता था। वह फकीर गुरु नानक देव जी से ईर्ष्या करता था। वहां गुरु नानक देव जी के साथी भाई मर्दाना उसके पास पानी पीने पहुंचे तो उसने भाई मर्दाना को पानी देने से इनकार कर दिया। मर्दाना जी निराश हो गए और उन्होंने यह बात वापस कर नानक जी को बताई। नानक जी ने ईश्वर को याद किया और वहां से एक पत्थर उठाया। तभी उस स्थान से एक जल की धारा बह निकली और फकीर का झरना सूख गया। यह देखकर फकीर और भी क्रोधित हो गया। उसने पहाड़ से एक चट्टान को गुरुजी की तरफ धकेल दिया। उसने सोचा कि इस चट्टान के नीचे दबकर गुरुजी की मृत्यु हो जाएगी, पर ऐसा नहीं हुआ। चट्टान को आते देख गुरुजी ने जैसे ही अपना हाथ उठाया तो वह चट्टान वहीं पर रुक गई।
फकीर का अभिमान चकनाचूर हो गया और वह गुरु जी के चरणों में गिर पड़ा। तब गुरु जी ने उसे सबके साथ मिल बांट कर रहने का पाठ सिखाया। चार गुरु नानक देव जी और पूर्वजों को अर्घ्य देना। एक समय नानक जी हरिद्वार पहुँचे तो वहाँ उन्होंने कुछ लोगों को गंगा नदी के किनारे पूर्व दिशा की ओर मुख करके जल देते हुए देखा। नानक जी इसके विपरीत पश्चिम दिशा की ओर जल चढ़ाने लगे। लोगों ने इसका कारण पूछा तो नानक जी ने भी उन लोगों से जल चढ़ाने का उद्देश्य पूछा। लोगों ने जवाब दिया कि वह अपने पूर्वजों को जल दे रहे हैं। तब नानक जी ने उन्हें बताया कि वह पंजाब के खेतों को पानी दे रहे हैं। लोग उनसे बोले कि इतनी दूर पानी खेतों तक कैसे पहुंचेगा? नानक जी ने जवाब दिया कि अगर पानी पूर्वजों तक पहुंच सकता है तो खेतों तक भी पहुंच सकता है। पांच राय बुलर का गुरुदेव जी का अनुयायी बनना। एक समय की बात है, गुरु नानक देव जी अपनी कुछ भैंसों को चराने के लिए ले गए। वहां वे एक पेड़ के नीचे सो गए। धीरे धीरे सूर्य की गर्मी बढ़ने लगी और उनके मुंह पर सूर्य की तेज रोशनी पड़ने लगी। तभी एक बड़ा नाग वहां पर आया और उसने अपने फन को फैलाकर गुरु जी के ऊपर छाया कर दी। राय बुलर, जो उस जगह का एक अधिकारी था, वहां से गुजर रहा था और उसने यह देखा तो आश्चर्यचकित हो गया। उसे समझ आ गया कि गुरु जी कोई साधारण मनुष्य नहीं है। राय बुलर गुरु जी के चरणों में गिर पड़ा और उनका शिष्य बन गया। गुरु नानक जी से हमें क्या सीख मिलती है? गुरु नानक जी ने अपने सभी उपदेशों और मानव कल्याण के कार्यों द्वारा बहुत सी शिक्षाएं दी, जिनमें से कुछ इस प्रकार है। सुमिरन। गुरु नानक जी ने हर पल ईश्वर का नाम जपने और सुनने को सही बताया। गुरुजी ने गुरु नाम जपने के लिए दो सुझाव दिए थे। ईश्वर का नाम सत्संग में रहकर लिया जा सकता है। साधु संतों की मंडली के साथ सुमिरन किया जा सकता है। दूसरा, एकांत में रहकर भी ईश्वर का ध्यान किया जा सकता है। सुमिरन करने से शक्ति मिलती है और तेज बढ़ता है।
मेहनत करना। गुरु नानक देव जी ने मेहनत कर ईमानदारी से जीवन जीने का पाठ सिखाया। उन्होंने कहा कि किसी अमीर के शानदार भोजन से गरीब के मेहनत किए हुए मोटे अनाज का भोजन ज्यादा उत्तम है। बांट कर खाना। गुरु नानक देव जी ने सभी को मिल बांटकर रहना सिखाया। जितना भी है उसे सभी के साथ साझा करने का पाठ पढ़ाया। गुरुजी की इसी शिक्षा से प्रेरित होकर सिख लोग अपनी आय का दसवां हिस्सा साझा करते हैं और इसी से लंगर चलता है। यह थी गुरु नानक जयंती से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी। उम्मीद है यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। ऐसे ही और भी अन्य धार्मिक तथ्यों को जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ।